So hello everyone, good evening, कैसे हो आप सभी लोग। Welcome to engineersadda247। मेरा नाम रेहान अहमद है और आप जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं SSC JE की, आप सभी लोग को पता है कि हमारे पास टाइम अब बहुत ज़्यादा कम बचा हुआ है। आप टोटल देख सकते हैं यहाँ पर करीब 18 से 20 दिन हमारे पास यहाँ पर बचे हुए हैं एग्जाम को, ठीक है। तो ये आखिरी हमारे पास जो 20 दिन होंगे उसमें कैसे हमें इन 20 दिन का 100% यहाँ पर यूटिलाइजेशन करना है, पूरे अपने टाइम का जो मैनेजमेंट है उसको हम कैसे करेंगे उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सभी लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। हम लोग यहाँ पर ये जो 20 डेज बचे हैं उसकी फाइनल रिवीजन स्ट्रैटेजी के बारे में यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो उसमें से कुछ कुछ पॉइंट्स है जिसके बारे में आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखनी है। सबसे पहले वो आता है दैट इज नॉन टेक वाला पार्ट, ठीक है। नॉन टेक अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो मेक श्योर करिएगा कि आप डेली, है ना, डेली आप 100 क्वेश्चंस मिनिमम आप नॉन टेक की तैयारी करें, ठीक है। डेली अगर आप 100 क्वेश्चंस डेली अगर आप लगाओगे तो आप देखिएगा कि जब भी आप एग्जाम के दिन बैठोगे ना तो आपको वहां पर टाइम मैनेजमेंट वहां पर बहुत अच्छे लेवल पे आप लोग बैठा पाओगे। 100 क्वेश्चंस नॉन टेक के। मेन जो खेल होता है SSC JE में नॉन टेक का, वो आपका टाइम ही एब्जॉर्ब करता है अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की होगी तो। अभी से अगर आप डेली 20 दिन 100 घंटे अगर आप लोग 100 क्वेश्चंस अगर आप डेली लगा रहे हैं तो आप देखिएगा 2000 की आपके पास क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाएगी और वो 2000 क्वेश्चंस में से जो 100 क्वेश्चंस आने वाले नॉन टेक के वो एग्जाम के दिन आप लोग से बहुत अच्छे लेवल पे बन जाएंगे, ठीक है। तो पहली चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि आपके पास जो नॉन टेक है डेली उसको मिनिमम आप लोग 100 क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे। दूसरा आता है टेक्निकल वाले पार्ट में, ठीक है। टेक्निकल वाले पार्ट में मैंने आप लोग के साथ पहले भी लिस्ट शेयर की थी, मैंने आपको बताया था कि आप लोग मेक श्योर करिएगा कि ये जो टॉपिक्स है हमारे पास, ठीक है, ये जितने भी टॉपिक्स है ये टॉपिक्स को हमें यहाँ पर मिस नहीं करना है, आप लोग इसको मेक श्योर करिएगा, ठीक है। तो टॉपिक्स आप देख सकते हैं यहाँ पर सीमेंट है, कॉन्क्रीट, टिम्बर, ठीक है। इसमें क्लासिफिकेशन, स्ट्रेंथ और टाइप्स जो है उसके बारे में पढ़ लीजिएगा। Indeterminacy, SFD, BMD, deflection, transformation of stresses strain, trusses की एनालिसिस, स्टील कनेक्शंस और जनरल रिक्वायरमेंट्स, और हमारे पास जो कोडल प्रोविजंस होते हैं, कॉलम्स हो गया, ठीक है। प्लास्टिक एनालिसिस में आपके पास बेसिक वाला पार्ट, ठीक है, IS 456 2000 का जो कोडल प्रोविजंस है ये, स्टील स्ट्रक्चर्स और बीएमसी के हमारे पास इतने टॉपिक्स यहाँ पर अगर आप लोग कवर कर लेंगे बहुत अच्छे लेवल पे तो उसका रिवीजन आपको यहाँ पर काफी बढ़िया लेवल पे करना है, ठीक है। दूसरा अगर आप देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट आता है हमारे पास वैल्यूएशन में, तो अर्थवर्क, आरसीसी वर्क, ठीक है, प्लास्टरिंग, एस्टिमेशन में आप लोग centre line method, measurement of distances, surveying में आता है compass traversing, chain surveying, levelling, ठीक है, यूजेस ऑफ कंटूर मैप, और फिर जियोटेक में origin, index properties, Atterberg limit, soil की classification, permeability, earth pressure, shear strength, ठीक है, हाइड्रोस्टैटिक और हमारे पास फ्लूइड की जो प्रॉपर्टीज है वो, Bernoulli's theorem, methods of irrigation, methods of rainfall, measurement of rainfall, water requirements of crops, irrigation की एफिशिएंसीज, हाईवे इंजीनियरिंग का जियोमेट्रिक डिजाइन, ठीक है, और एनवायरनमेंट का आपके पास सारी चीजें हैं ना, क्वालिटी ऑफ वाटर हो गया, सोर्स ऑफ वाटर, सीवेज की ट्रीटमेंट, और आपके पास जब भी हम लोग बीएमसी वगैरह पढ़ते हैं तो वहां पर वर्केबिलिटी वाला जो पार्ट है इसको आप लोग यहाँ पर अच्छे से कर लीजिएगा। तो ये वाली जितने भी लिस्ट है, है ना, इसका मैं पीडीएफ आप लोग को यहाँ पर मैं शेयर कर दूंगा कमेंट में। तो आप देखिएगा कि आप लोग इस हर एक टॉपिक्स को मैच करिएगा कि ये वाली टॉपिक्स हमने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, ठीक है। मेक श्योर करिएगा अगर आप में से इनमें से कोई टॉपिक अगर रह गई है तो आप थोड़ा बहुत उसको आप लोग देख लीजिएगा। मैं बोलूंगा कि आखिरी 20 दिन में कुछ भी चीज नहीं मत पढ़िएगा अपार्ट फ्रॉम these topics. अगर कोई भी आप लोग को लग रहा है कि यार ये चीज पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है तो मैं बोलूंगा उसको आप इग्नोर कर दो, है ना। मेक श्योर करिएगा कि आप लोग 100 क्वेश्चंस नॉन टेक के डेली सॉल्व करें, इन टॉपिक्स को गो थ्रू कर लेना, ये टॉपिक्स हम लोग पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं। और दूसरी चीज आप लोग यहाँ पर मेंशन करें, ध्यान रखिएगा कि जो भी आप लोग का एडमिट कार्ड में टाइम स्लॉट है, ठीक है, वो टाइम स्लॉट में आपको 200 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको करनी ही करनी है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपका टाइम स्लॉट जितना जो भी आपके पास दिन में जो भी टाइम स्लॉट आपको मिला है उस उस दौरान डेली दिन में 200 क्वेश्चंस आपको न्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो अभी पार्ट वाइज या फिर सब्जेक्ट वाइज आप लोग टेस्ट वगैरह मत दीजिएगा। तो वो 200 क्वेश्चन डेली 20 दिन आपको यहाँ पर एक मॉक टेस्ट आप लोग यहाँ पर लगाएं, जितना भी मार्क्स आ रहा है उसको आप लोग एनालिसिस करिए कि सही है कि गलत आ रहा है। जो जो क्वेश्चंस आप लोग से नहीं बने उसके आंसर एक बार आप लोग देख लीजिए, ठीक है, उसकी पीडीएफ आप लोग यहाँ पर सेव कर लीजिए एंड डेली उसको आप लोग रिवाइज करते चलिएगा, ठीक है। तो आप देखिएगा मॉक टेस्ट में भी आपके 100 क्वेश्चंस नॉन टेक के हो जाएंगे, 100 क्वेश्चंस अगर आप लोग इसमें पढ़ रहे हो, एक्स्ट्रा भी पढ़ रहे हो तो काफी अच्छे लेवल पे हो जाएगा। बाकी टाइम सिर्फ और सिर्फ रिवीजन को दीजिए आप लोग, है ना, नया कुछ मत पढ़िए। अगर कोई भी ऐसे टॉपिक है जो इन टॉपिक्स में, ये जो हमारे पास पीडीएफ है इनमें से कुछ भी बच गया है तो उसको आप लोग रिवाइज करेंगे, ठीक। तो अपने टाइम को बहुत अच्छे लेवल पे यहाँ पर मेंटेन रखना है, बिल्कुल भी ये 20 दिन में जरा भी एक दिन का आपके पास 2 घंटा भी आप लोग वेस्ट मत करिए, है ना। हर एक मिनट, हर एक घंटा आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी स्टूडेंट हमारे चैनल के साथ जुड़े रहते हैं आप लोग को पता है कि सुबह से लेकर रात के 10 बजे तक हम लोग डेली यहाँ पर टेक्निकल कंटेंट आप लोग को प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप सिर्फ एक ही चैनल के साथ जुड़े रहेंगे तो काफी अच्छे लेवल पे आप लोग का ना हार्मनी बने रहेगी, नॉन टेक की भी और टेक्निकल की भी। तो इसी के साथ आप लोग स्टिक रहिएगा, है ना। ये 20 दिन बहुत ज्यादा क्रूशियल होने वाले हैं आप लोग के लिए। काफी कुछ हमने यहाँ पर रिवीजन के लिए प्लान भी किया है, उसको भी हम लोग यहाँ पर डिस्क्लोज करेंगे। तो चैनल के साथ आप लोग जुड़े रहिएगा। लास्ट के 20 डेज हम लोग 100% आप सभी लोग के साथ पे, ठीक है। और एक और स्टूडेंट्स को यहाँ पर बताना चाहता हूँ, आप सभी लोग को पता भी होगा कि हमने यहाँ पर अपनी बुक यहाँ पर लॉन्च की थी, ठीक है, जिसमें से 2600 है ना, 2600 क्वेश्चंस की हमने यहाँ पर बुक को लॉन्च किया था। SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे, 26 शिफ्ट के पेपर थे, मतलब टोटल आपके पास 2600 क्वेश्चंस हो गए। और साथ ही साथ हमने 5 से 10 हमने यहाँ पर मॉक टेस्ट भी आ, दिया है आप लोगों को, अगर आप लोग वहां पर स्कैन कर लेंगे तो। तो ये वाला अगर आपने बुक को आपने यहाँ पर ऑर्डर नहीं किया तो आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं, इसका मैं सैंपल दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये बुक आप लोग देखिएगा, इसमें आप लोग के पास हर एक क्वेश्चंस का आपको डिटेल्ड सॉल्यूशन हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया हुआ है। This is just a sample, ठीक है। तो अगर इन सॉल्यूशंस को भी अगर आप बस गो थ्रू कर रहे हैं तो आप देखिएगा काफी अच्छे लेवल पे ना यहाँ पर आप लोग का नोट्स के जैसे ही आप लोग को लगेगा कि हाँ भाई हम सब्जेक्ट के नोट्स को यहाँ पर रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारी कंटेंट टीम ने यहाँ पर सॉल्यूशन को इस लेवल से यहाँ पर बनाया है कि आप लोग कोई भी टेबल कोई भी डायग्राम को अगर आप देख रहे हैं तो ऐसा लगेगा अपने नोट्स को ही आप लोग वहां पर रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपने ऑर्डर नहीं किया इस बुक को आप लोग ऑर्डर कर लीजिएगा, आपके रिवीजन में और आने वाले जितने भी एग्जाम्स है काफी अच्छे लेवल पे यहाँ पर हेल्प करेगा, ठीक है। बाकी मैंने बोला टेस्ट यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रिवीजन यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, टाइम का मैनेजमेंट बहुत ज्यादा सही चलना चाहिए। जो स्लॉट में आपका पेपर है उसी स्लॉट में एक मॉक टेस्ट आप लोग को डेली यहाँ पर देना है, ठीक है। तो 18 टू 20 डेज आपके पास है, ऑल द बेस्ट, जितना हो सकता है अपनी जान लगा दीजिए, है ना, एंड मेक श्योर करिएगा आप लोग का सिलेक्शन यहाँ पर हो, ठीक है। बाकी अभी 20 दिन में आप लोग के लिए बहुत अमेजिंग यहाँ पर सरप्राइजेस भी हमने रखा हुआ है, काफी सारे टेक्निकल सेशंस यहाँ पर मैराथन हम लोग लेके आएंगे रिवीजन के लिए, तो आप लोग सभी लोग जुड़े रहिएगा, कोई भी सेशन मिस ना हो, इसलिए आप हमें हमारे चैनल को यहाँ पर सब्सक्राइब कर लें एंड हर एक सेशन को आप लोग देखिएगा, काफी अच्छे लेवल पे आप लोग की हेल्प होगी, ठीक है। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। Bye bye everyone, take care and जय हिंद।